ज्योतिष एक विज्ञान है और इसे गहराई से समझा जाए तो जीवन में बदलाव संभव है। तो आइए मैं करूंगी आपकी हर समस्या का समाधान। नमस्कार, सुस्वागतम, वेलकम। मैं Nidhi Shrimali आपके अपने इस यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत करती हूँ। साल का अंतिम महीना यानी दिसंबर माह आ चुका है और आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ कन्या राशि वालों का दिसंबर माह का मासिक राशिफल। सबसे पहले जान लेते हैं इस माह में आने वाले कुछ विशेष दिनों और व्रत त्योहारों के बारे में। 16 दिसंबर को मलमास लग जाएगा और मलमास प्रारंभ होने के बाद में शुभ या मांगलिक कार्यक्रमों पर रोक लग जाती है। एक महीने तक कोई भी शुभ या मांगलिक कार्यक्रम नहीं होते, पर भक्ति के लिए ये माह सर्वश्रेष्ठ माना गया है। 25 दिसंबर को क्रिसमस डे, जो कि ईसाइयों का प्रमुख पर्व है, वो मनाया जाएगा। तो ये दो विशेष व्रत और त्योहार हैं। अब बढ़ते हैं आगे और जान लेते हैं कि ग्रहों की स्थिति के हिसाब से ये माह आपके लिए कैसा रहेगा। सबसे पहले ग्रहों के राजा सूर्य की बात करते हैं, जो कि वर्तमान में अपनी समराशि वृश्चिक में विराजमान है और 16 दिसंबर को वे अपनी समराशि धनु में प्रवेश कर जाएंगे। बुध ग्रह की अगर मैं बात करूं तो वर्तमान में अपनी शत्रु राशि धनु में विराजमान है और 28 दिसंबर को वे अपनी मित्र राशि वृश्चिक में प्रवेश करेंगे। मंगल ग्रह की बात करें तो वे वर्तमान में अपनी खुद की राशि वृश्चिक में स्वग्रही होकर विराजमान है और 28 दिसंबर को वे अपनी सम राशि धनु में प्रवेश कर जाएंगे। गुरु ग्रह इस पूरे माह अपनी अतिमित्र राशि मेष में विराजमान रहेंगे। वर्तमान में शुक्र ग्रह अपनी खुद की राशि तुला में स्वग्रही होकर विराजमान है और 25 दिसंबर को वह अपनी मित्र राशि वृश्चिक में प्रवेश करेंगे। शनि ग्रह की अगर बात करें तो वे इस पूरे माह अपनी मूल त्रिकोण की राशि कुंभ में विराजमान रहेंगे। राहु अपनी सम राशि मीन में और केतु अपनी सम राशि कन्या में इस माह विराजमान रहने वाले हैं। तो ये है इस माह की ग्रह गोचर की स्थिति का हाल। अब इन ग्रहों की स्थितियों का क्या प्रभाव आपको यानी कन्या राशि वालों को इस माह देखने को मिलेगा, उसके बारे में जान लेते हैं। तो शुरू करते हैं कन्या राशि वालों का दिसंबर माह का मासिक राशिफल। और राशिफल की शुरुआत में आपको बता दूं कि ये जो मैं आपको राशिफल दे रही हूँ ये चंद्र गणनाओं पर आधारित है और आप इसे अपनी राशि और लग्न दोनों के हिसाब से देख सकते हैं। अब इस माह आपको बेनिफिट मिलने वाला है तीन तीन ग्रहों के स्वग्रही होने का, यानी शुक्र आपके धन स्थान में स्वग्रही हो रहे हैं, मंगल आपके पराक्रम भाव में स्वग्रही हो रहे हैं और शनि आपके रोग भाव में स्वग्रही हो रहे हैं। इन ग्रहों का क्या इफेक्ट रहेगा, पर उससे पहले जान लेते हैं आपके राशि स्वामी के बारे में और आपकी पर्सनैलिटी के बारे में, क्योंकि पर्सनैलिटी के भाव के स्वामी हैं बुध और साथ ही आपके कर्मेश भी बुध हैं। इस कन्या राशि के लिए बुध के रिजल्ट बहुत अच्छे रहने वाले हैं, क्योंकि एक तो बुध केंद्र स्थान में बैठे, केंद्राधिपति का केंद्र स्थान में बैठना बहुत अच्छा। फिर बुध बैठे गुरु के घर में, और गुरु के घर में कोई भी ग्रह बैठा हो वो अच्छे रिजल्ट ही देता है। क्रूर ग्रह भी अच्छे रिजल्ट देते हैं, ठीक रिजल्ट देते हैं, वो अपनी क्रूरता को कम रखते हैं, तो अच्छे ग्रह तो और भी अच्छे परिणाम देंगे। तो यहाँ पर बुध के परिणाम आपको इस माह बहुत अच्छे मिलने वाले हैं। हालांकि आपकी पर्सनैलिटी के भाव में केतु आकर बैठे हैं कन्या राशि के अंदर, और ये बहुत लंबा यहाँ पर बैठने वाले हैं, तो आपको थोड़ा सा भ्रमित नहीं होना है, अपने शत्रुओं से बचकर रहना है, बुद्धि और युक्ति का इस्तेमाल करना है और हाइपर होकर काम नहीं करना है। अगर कोई आपके साथ बुरा करे तो जरूरी नहीं है आप भी उसके साथ बुरा करें, कभी-कभी क्षमा करना भी हमें आना चाहिए। बस इन भावों के साथ आपको आगे बढ़ना होगा, तो केतु आपको कोई भी गलत रिजल्ट नहीं देंगे। पर आपके राशि स्वामी तो बहुत ही स्ट्रांग पोजीशन में है, बुध बुद्धि के भी दाता ग्रह माने गए, इसीलिए कन्या राशि वालों के लिए ये समय बहुत शानदार परिस्थितियां उत्पन्न करेगा। आईटी फील्ड से जुड़े हुए लोगों को कर्म भाव के हिसाब से बहुत अच्छे रिजल्ट मिलने वाले हैं, क्योंकि बुध अपने ही घर को सप्तम दृष्टि से देख रहे हैं, कर्म भाव को सप्तम दृष्टि से देख रहे हैं, तो वो आपकी पर्सनैलिटी को तो इम्प्रूव करेंगे, साथ ही आपके काम में भी आपको अच्छी सफलता दिलवाएंगे। आईटी फील्ड से जुड़े हुए लोगों को बहुत अच्छा लाभ प्राप्त होगा। सीए, सीएस, अकाउंटिंग, फाइनेंस या फिर बैंकिंग सेक्टर से आप जुड़े हुए हैं तो आपको बहुत अच्छा लाभ प्राप्त हो सकता है। रिस्की कामों में भी बुध आपकी बुद्धि को और प्रखर करते हुए आपकी डिसीजन को और भी अधिक स्ट्रांगली दिलवाएंगे और पॉजिटिवली दिलवाएंगे। यहाँ पर बुध शिक्षण व्यवसाय से भी आपको जोड़ सकते हैं। अगर आप गणितज्ञ हैं तो बुध आपको बहुत अच्छे रिजल्ट देने वाले हैं। कंसल्टेंसी सर्विस में भी आपको बहुत अच्छा लाभ प्राप्त होगा। कुल मिलाकर आप जो भी काम करते हैं उस काम में आपकी प्रतिभा निखर कर आएगी। इस महीने आपके टैलेंट का सम्मान होगा। यहाँ पर अधिकारी भी आपसे पूछकर अपने कार्यों को करेंगे, यानी आपको बड़ी अपॉर्चुनिटी भी इस महीने अपने वर्क प्लेस पर मिल सकती है। तो बुध के रिजल्ट आपको लग्नेश और कर्मेश दोनों के हिसाब से बहुत ही शानदार और परफेक्ट मिलने वाले हैं। अब आते हैं आपके द्वितीय भाव पर। देखिए, द्वितीय भाव के स्वामी यानी धन स्थान के स्वामी है शुक्र, और धन स्थान में स्वग्रही हो रहे हैं। शुक्र का धन स्थान में स्वग्रही होकर बैठना बहुत अच्छे रिजल्ट शुक्र के आपको दिलवा सकता है। यहाँ पर धन आगमन से संबंधित चीजें आपके जीवन में अधिक होगी, यानी धन प्राप्ति के स्रोत भी मिलेंगे, कहीं से अटके हुए पैसे भी मिलेंगे, रुके हुए काम भी आपके होंगे और आपकी मेहनत के रिवॉर्ड में भी आपको लाभ प्राप्त होगा, रुपए प्राप्त होंगे। तो धन की स्थितियां बहुत ही अच्छी और स्ट्रांगली आपके लिए सपोर्टिव रहेगी। वहीं कुटुंब में भी आपको मान सम्मान की प्राप्ति होगी, घर के बड़ों का आशीर्वाद मिलेगा।
घर में कोई पारिवारिक या पैतृक संपत्ति संबंधी विवाद है तो उसका निपटारा हो जाएगा। कुछ मसले लीगल अगर आपके जीवन में चल रहे हैं तो वो भी अब सॉल्व होते हुए दिखाई देंगे, यानी इस महीने में आपको शुक्र के रिजल्ट बहुत ही अच्छे और शानदार मिलने वाले हैं। अगर आप विवाह योग्य हैं, आपके छोटे भाई बहन या फिर आपकी संतान विवाह योग्य है तो उससे रिलेटेड शादी सगाई जैसे शुभ कार्य भी आपके घर में संपन्न हो सकते हैं। घर की महिलाओं को आप प्रसन्नचित करेंगे, उनको खुश करने का प्रयास करेंगे और घर की लक्ष्मियां खुश तो हम भी खुश और हमारे भगवान, हमारे ईश्वर भी हमारे साथ, क्योंकि घर की महिलाएं हमारे घर की लक्ष्मियां होती हैं। अब शुक्र चूंकि आपके भाग्येश भी हैं और भाग्येश हालांकि अपनी से षष्ठम है, परंतु यहाँ पर शुक्र अपने ही घर में स्वग्रही हैं, इसीलिए भाग्य का भी सपोर्ट आपको मिलेगा। हालांकि बहुत ओवर अग्रेसिव होकर कोई भी डिसीजन आपको नहीं लेना है, यानी जल्दबाजी में और एंग्जाइटी के साथ नहीं लेना है, अरे मैं ये फटाफट से ये काम कर लूँ, ये बिल्कुल भी ना करें। सोच समझकर धैर्य के साथ शांति से डिसीजंस लें और खासकर बड़े डिसीजन जो आपको लेने हैं वो तो बहुत धैर्य बनाकर आपको लेने होंगे। साथ ही घर के बड़ों की सलाह भी ले सकते हैं, दो अलग व्यक्तियों से और पूछ सकते हैं कि भाई मैं ये काम करूं या ना करूं, क्या इसके परिणाम रह सकते हैं। चारों तरफ से सोच विचार करके यानी पूरी प्लानिंग के साथ आप उतरेंगे तो डेफिनेटली आपको इस समय भाग्य बहुत सपोर्ट देगा और भाग्य के रिजल्ट भी आपको बहुत अच्छे मिलेंगे। नया काम शुरू करना चाहते हैं उसके लिए समय बहुत ही परफेक्ट रहने वाला है। वहीं आपको अपने करियर में बहुत ही बड़ा ग्रो इस समय मिलता हुआ दिखाई देगा। अगर नौकरी नहीं लगी है तो नौकरी लग जाएगी, जॉब स्विच करना चाहते हैं तो उसके भी अच्छे योग बनेंगे। जो युवक युवतियां हायर एजुकेशन के लिए बाहर जाना चाहते हैं या मनचाहे कॉलेज में दाखिला लेना चाहते हैं, उनके लिए भी ये समय बहुत ही अच्छा और सपोर्टिव रहने वाला है। तो धनेश और भाग्येश के हिसाब से शुक्र के रिजल्ट बहुत ही अच्छे आपको मिलने वाले हैं। अब आते हैं आपके पराक्रम भाव पर। पराक्रमेश मंगल, यहाँ पर मंगल पराक्रमेश भी अपने ही घर में स्वग्रही होकर बैठे हैं और सूर्य के साथ में मंगल की युति भी आपके लिए अच्छी और लाभदायक रहेगी, क्योंकि सूर्य खर्च भाव के स्वामी हैं और खर्च भाव का स्वामी अगर पराक्रम भाव में जाकर पराक्रमेश के साथ युति कर रहा है तो वो कहीं ना कहीं खर्चों को थोड़ा सा बैलेंस करता हुआ दिखाई देगा। तो यहाँ पर पराक्रम में वृद्धि, छोटे भाई बहनों का साथ और सहयोग और मंगल की पोजीशन इतनी अच्छी है कि आपको राजनीति में भी बहुत अच्छा लाभ प्राप्त होगा, आपकी पावर में वृद्धि होगी। इस समय आप रिस्क लेना पसंद करेंगे और रिस्क लेते हुए अपने जीवन में आगे बढ़ेंगे तो डेफिनेटली उसका लाभ भी आपको प्राप्त होगा। तो मंगल के रिजल्ट आपको पराक्रम भाव के हिसाब से बहुत ही अच्छे मिलेंगे। अब मंगल चूंकि अष्टमेश भी है तो अष्टम भाव का स्वामी अगर पराक्रम भाव में स्वग्रही होकर बैठा है तो अष्टम भाव के हिसाब से भी मंगल के रिजल्ट अच्छे रहेंगे। यहाँ पर गुप्त शत्रु समाप्त हो जाएंगे। यहाँ पर आपकी डिसीजन मेकिंग थोड़ी और अधिक स्ट्रांग होगी। अचानक से धन लाभ की स्थितियां आपको अपने जीवन में देखने को मिलेगी। ससुराल वालों से आर्थिक लाभ प्राप्त होगा और इस समय योजनाबद्ध तरीके से किए गए कार्यों में विशेष धन लाभ आपको प्राप्त होगा। तो मंगल के रिजल्ट आपको पराक्रमेश और आपको अष्टमेश दोनों के हिसाब से बहुत ही बेहतरीन मिलेंगे।
अब आते हैं आपके सुख स्थान पर। आपके सुखेश हैं गुरु और यहाँ पर गुरु आपके सप्तमेश भी हैं। गुरु बैठे हैं अष्टम भाव में। गुरु का अष्टम भाव में बैठना इतने अच्छे परिणाम नहीं देगा। देखिए यहाँ सुखेश और सप्तमेश दोनों ही गुरु हैं और गुरु एक सौम्य ग्रह भी है और सौम्य ग्रह अगर अष्टम भाव में बैठ जाए, क्योंकि अष्टम स्थान अच्छा नहीं होता, तो वो इतने बेटर रिजल्ट नहीं दे सकता। इसीलिए आपको अपनी सूझबूझ से ही अपने परिणामों को अपने लिए सकारात्मक करना होगा। यहाँ पर लग्नेश सुख स्थान में बैठे हैं जिसका फायदा आपको जरूर होगा। वहीं सप्तम भाव में राहु बैठे हैं तो जीवन साथी के साथ मिसअंडरस्टैंडिंग हो सकती है, थोड़ा सा संभल कर रहे हैं। व्यापार में भी पार्टनरशिप टूट सकती है, पार्टनरशिप में काम करना है तो बहुत ज्यादा सावधानी के साथ आपको पार्टनरशिप में आगे बढ़ना होगा। अब आते हैं आपके पंचम भाव और षष्ठम भाव पर। देखिए पंचम और षष्ठम भाव के स्वामी हैं शनि और शनि रोग भाव में स्वग्रही हो रहे हैं। शनि का रोग भाव में स्वग्रही होकर बैठना, पंचमेश का अपने से एक घर आगे बैठना बहुत ही अच्छे शनि के रिजल्ट दिलवाएगा। आप इस समय बहुत कैलकुलेटिव होकर काम करेंगे। खासकर विद्यार्थी वर्ग बहुत ज्यादा मेहनत और डिवोशन अपनी पढ़ाई में दिखाएंगे। और मैंने हमेशा बताया है कि व्यक्ति अगर कर्म प्रधान रहे तो उसको भाग्य को भी बदलने की क्षमता आ जाती है और वो व्यक्ति अपने भाग्य को बदलकर अपने आप को सिद्ध कर देता है, अपनी काबिलियत को सिद्ध कर देता है और सफलता की सीढ़ियां चढ़ता चला जाता है। इसीलिए आपको भी इस महीने अपनी मेहनत का अच्छा फल आने वाले समय में जरूर मिलेगा। अगर इस समय आप थोड़ा हार्डवर्क कर रहे हैं तो आप इसको कंटिन्यू कीजिए, क्योंकि आपका डिवोशन और आपका हार्डवर्क आपको जरूर सफलता दिलवाएगा, ये तय है। आने वाले समय में आपको बहुत अच्छी सफलता इसकी मिलने वाली है। संतान से आपको बहुत अच्छा लाभ प्राप्त होगा। संतान आपकी आज्ञा में भी रहेगी और अगर आपके काम में संतान आपकी हेल्प करती है तो डेफिनेटली आपके काम को भी बढ़ाएगी। यहाँ पर रचनात्मक कार्यों में भी आपको सफलता प्राप्त होगी। वहीं जुडिशरी से संबंधित पढ़ाई में भी सफलता आप प्राप्त करेंगे। शनि रोग भाव के स्वामी स्वग्रही होकर बैठे हैं तो स्वास्थ्य संबंधी समस्याओं के मामले में भी आपको बहुत अच्छा रिलैक्सेशन मिलेगा। यहाँ स्वास्थ्य लाभ होता आपको दिख रहा है और यहाँ पर आपके शत्रु भी समाप्त हो जाएंगे। आप एक बहुत कैलकुलेटिव वे में डिसीजन लेंगे और वो डिसीजन आपके लिए बहुत ही अच्छे और लाभदायक निकलेंगे। बस आपको थोड़ा सा गुप्त रखते हुए अपने कार्यों को करना है। बहुत ज़्यादा सार्वजनिक करके अपने कार्यों को करेंगे तो शत्रुओं तक बात पहुंच जाएगी, प्रतिद्वंदियों को आपको हराने का मौका मिल जाएगा। तो ये कार्य आपको नहीं करना है। अब आते हैं आपके लाभ भाव पर। लाभ भाव के स्वामी है चंद्रमा और चंद्रमा थोड़ा सा मन माता मस्तिष्क के कारक ग्रह हैं, चंचल ग्रह हैं, एक जगह कहीं पर भी टिकते नहीं। ज्योतिष में भी आपको पता है हर ढाई दिन में चंद्रमा गोचर में बदलते हैं। तो यहाँ पर अपने मन को स्थिर रखने की बहुत आवश्यकता है। आप जितना अपने मन को स्टेबल रखते हुए अपने काम को करेंगे उतना ही आप सक्सेस को दुगना पाएंगे। इसलिए आप मन विचलित ना करें। कोई भी कार्य के अंदर एक काम किया और फिर उसके अंदर अपने मन को ना लगा के दूसरे काम की तरफ मूव ऑन करना, ये आदत सही नहीं है। इसीलिए इस समय अपने लाभ को संचित करने के लिए अपने मन को स्थिर रखें। बहुत जल्दी से आपका मन बोले नहीं नहीं यहाँ पर इन्वेस्ट कर ले, ये कर ले, वो कर ले, नहीं करना है। सोच समझ कर आगे बढ़ना है। बस इतना ही मैं बोल रही हूँ। अब आते हैं आपके खर्च भाव पर। खर्च भाव के स्वामी हैं सूर्य, जो कि आधे माह तक आपके पराक्रम भाव में और उसके पश्चात 16 दिसंबर को सूर्य राशि परिवर्तन करते हुए आपके सुख स्थान में बुध के साथ युति करेंगे। पहले पराक्रमेश के साथ युति और फिर आपके लग्नेश के साथ खर्च भाव के स्वामी की युति आपके खर्चों को बैलेंस कर देगी। यहाँ पर खर्च होंगे तो अच्छे कार्यों में, शुभ कार्यों में, स्पिरिचुअल कार्यों में होंगे। और अगर इस समय कोई खर्चों से संबंधित बड़ी समस्या आ गई तो उसका हल भी आपको तुरंत ही मिल जाएगा। यानी फाइनेंशियली स्टेबिलिटी आपकी बनी रहेगी, आपको कोई टेंशन करने की जरूरत नहीं है। गलत मार्ग को अपना कर धन कमाने का प्रयास बिल्कुल भी ना करें। कभी-कभी एक गलत समय हमारे लिए आता है जो कि हमारी बुद्धि को भ्रमित कर देता है, इसीलिए इस समय आपको अपनी बुद्धि को भ्रमित नहीं करना है। अगर कोई नेगेटिव समय आ भी जाता है थोड़ी टाइम के लिए तो धैर्य बनाए रखें, वो समय आपके पॉजिटिविटी में जरूर बदलेगा क्योंकि ग्रहों की स्थितियां अच्छी है। इसीलिए सोच समझ कर आगे बढ़ें। Best of luck for December month. और ये है कन्या राशि वालों का दिसंबर माह का मासिक राशिफल। अब आते हैं कुछ शुभ तिथियों पर कि कौन सी डेट्स आपके लिए लकी रहने वाली है। तो 2, 3, 7, 8, 9, 10, 16, 18, 20, 21, 22, 25, 30 और 31, ये डेट्स आपके लिए बहुत ही लकी रहेगी। तो इन डेट्स पर आप अपने कोई भी शुभ या मांगलिक कार्य कर सकते हैं। इन्हें आप लकी नंबर की तरह भी यूज कर सकते हैं। अब आते हैं अनलकी डेट्स पर। तो 1, 4, 5, 6 से 11, 15, 17, 19, 23, 24, 26 से 29, ये डेट्स आपके लिए इतनी अच्छी नहीं है। थोड़ा सा इन डेट्स पर आपको संभल कर रहना होगा। अब आते हैं शुभ रंग पर कि आपके लिए रंग कौन सा अच्छा रहेगा। तो ग्रीन के सारे शेड्स, क्योंकि बुध बहुत अच्छी पोजीशन में है तो ग्रीन के सारे शेड्स आप यूज कर सकते हैं। आप सिल्वर और गोल्डन कलर का भी उपयोग कर सकते हैं। वहीं रेड कलर भी आपके लिए अच्छा रहेगा। तो इन रंगों का उपयोग आप कोई भी इंपॉर्टेंट या मांगलिक कार्यक्रमों में कर सकते हैं। अब आते हैं उपायों पर कि इसमें आपको उपाय क्या करने चाहिए। तो कन्या राशि वालों को आर्थिक स्थिति को मजबूत करने के लिए मंगलवार और शनिवार को हनुमान जी को सिंदूर और चमेली का तेल चढ़ाना चाहिए। यदि किसी कार्य में स्थिरता चाहते हैं तो गले में तुलसी की माला जरूर धारण करें, आपको स्थिरता प्राप्त हो जाएगी। जीवन की आर्थिक स्थिरता को बनाए रखने के लिए आपको कमल गट्टे की माला लेकर माता लक्ष्मी के मंदिर में चढ़ानी है। गौ माता को हरा चारा और हरी सब्जियां जरूर खिलाएं और प्रतिदिन विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ करें। अब ये उपाय तो मैंने आपको इस माह के हिसाब से और कॉमनली बताया।
पर यदि आप अपनी पर्सनल जन्म पत्रिका के माध्यम से अपने जीवन से जुड़े हुए कुछ पहलुओं के बारे में जानना चाहते हैं, भविष्य के गर्भ में झांक कर समस्याओं का समाधान प्राप्त करना चाहते हैं और रेमेडीज के माध्यम से अपने भविष्य को उज्जवल बनाना चाहते हैं, तो आप टेलीफोनिक अपॉइंटमेंट और पर्सनल मीट के माध्यम से मुझसे जुड़ सकते हैं। अधिक जानकारी के लिए स्क्रीन पे जो नंबर दिए गए हैं वहाँ आप कॉल करके या व्हाट्सएप करके संपर्क कर सकते हैं। अब मैं अपनी वाणी को यहीं विराम देती हूँ। स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए और हमेशा मुस्कुराते रहिए। जय श्री राधे कृष्णा।
गुरुमा Nidhi Shrimali एक प्रसिद्ध ज्योतिषाचार्य हैं। उनके जोधपुर स्थित ज्योतिष संस्थान में महामृत्युंजय, कालसर्प दोष, मां बगलामुखी, विवाह बाधा निवारण पूजा एवं अन्य सभी प्रकार की पूजाएं संस्थान के विद्वान पंडितों द्वारा पूर्ण विधि विधान एवं शास्त्रोक्त रीति से संपन्न करवाई जाती है। अतः आज ही अपनी पूजा बुक करवाने हेतु इन नंबरों पर संपर्क करें 8955658362।